Hello friends, welcome to Quick Learning channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मुग़ल साम्राज्य के बारे में। पूरे विस्तार से हम पढ़ेंगे कि मुग़ल साम्राज्य में कौन-कौन से शासक रहे हैं, उनके द्वारा बनाई गई इमारतें और उनके द्वारा लड़े गए युद्ध, मतलब पूरा विस्तार में हम मुग़ल साम्राज्य पढ़ेंगे। देखिए, भारतीय इतिहास का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो है मुग़ल साम्राज्य। जब भी हमें इतिहास के बारे में याद आती है तो हमें बाबर, हुमायु, अकबर इनकी याद आती है। तो इनके बिना जो इतिहास है वो बिल्कुल अधूरा है। एग्जाम में भी देखेंगे तो एग्जाम में भी भर भर के क्वेश्चन जो हैं इस विषय में पूछे जाते हैं। उनकी इमारतें पूछी गई हैं, युद्ध पूछे गए हैं, या उनकी जो जीवनी है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आज हम इस वीडियो में बिल्कुल बहुत सिंपल तरीके से आप देखिएगा, आपको मुग़ल साम्राज्य पूरा का पूरा यहीं पे याद हो जाने वाला है। तो आप एक बार ये वीडियो देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग मैंने बनाई है, बहुत जो है ट्रिक्स यूज़ की हुई हैं जिससे आप इजीली इसको याद कर सकते हैं। तो चलिए पढ़ते हैं मुग़ल साम्राज्य कौन सा है। सबसे पहले हमारे पास आते हैं मुग़ल साम्राज्य के शासक। कौन कौन से शासक मुग़ल साम्राज्य में रहे हैं, उनको याद करने के लिए जो शॉर्ट ट्रिक्स है वो है बादशाह। देखो, ये सबको हम बादशाह बोलते हैं, ठीक है। ये जो शासक है इनको हम बादशाह बोलते हैं। तो आपको बादशाह ना लिखे बादशाह लिखना है, डी की जगह आपने जे लिखना है और आप ये सीरियल वाइज याद कर सकते हैं। बी से बनेगा बाबर, एच से बनेगा हुमायु, ए से अकबर, जे से जहांगीर, एस से शाहजहां और ए से औरंगजेब, ठीक है। देखिए, वैसे तो और भी शासक हैं जो मुग़ल साम्राज्य में हुए हैं, जैसे फर्रुखसियर है, बहादुर शाह फर्स्ट है, बहादुर शाह जफर है, लेकिन वो उतने इंपॉर्टेंट नहीं है जितने कि ये छः बाबर, हुमायु, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब रहे हैं। और इन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे फर्रुखसियर है, इनसे ज़्यादा कुछ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, आज हम इस वीडियो में इन्हीं के बारे में जो है विस्तार से पढ़ेंगे। बहादुर शाह जफर को हमने याद करना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये अंतिम शासक रहे हैं मुग़ल साम्राज्य के। अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक इनका साम्राज्य रहा है और अंतिम शासक रहे हैं, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि मुग़ल साम्राज्य की जो स्थापना की थी, जो संस्थापक थे वो बाबर थे और जो अंतिम शासक थे वो कौन थे, बहादुर शाह जफर, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है बहादुर शाह जफर, जिन्होंने जो अंतिम शासक रहे हैं। दोनों का नाम ब से, शुरुआत भी बाबर ब से हुई थी और अंत भी ब से, बहादुर शाह जफर और बाबर, ठीक है। तो ये सिर्फ आपने बादशाह याद करना है एक ट्रिक, और आपको ये सीरियल वाइज याद हो जाएंगे। तो चलिए अब पढ़ते हैं विस्तार से बाबर के बारे में। बाबर का जो समय रहा है वो 1526 से 1530 ईस्वी तक रहा है, ठीक है। बिल्कुल आपने ध्यान से समझना है, आपको अच्छे से यहीं पे याद हो जाने वाला है। ये बाबर का जन्म जो है चौदह सौ तिरासी ईस्वी में हुआ था और बाबर को 507 ईस्वी में बादशाह की उपाधि से सम्मानित किया गया था। बा, बाबर को तीन उपाधियां मिली थी, बादशाह, कलंदर और गाजी की उपाधि। तो आपको याद रखना है बाबर को कौन कौन सी उपाधियां मिली थी, बादशाह, कलंदर और गाजी की उपाधि। और बाबर ने भारत पर पांच बार आक्रमण किया था। सबसे पहला मुगल शासक था, भारत पर पांच बार आक्रमण किया है। और सबसे इंपॉर्टेंट है बाबर का पानीपत का जो पहला युद्ध था इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुआ था।
उसमें बाबर को विजय प्राप्त हुई थी। क्यों? क्योंकि इन्होंने नई टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया था, तोपों का प्रयोग किया था। तो इससे पहले किसी भी शासक ने तोपों का प्रयोग नहीं किया था, इसीलिए इब्राहिम लोदी की सेना बहुत ज़्यादा थी। उसके बावजूद भी बाबर ने इसमें विजय प्राप्त की थी क्योंकि उसने तोपों का प्रयोग किया था। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहली बार तोपों का प्रयोग किसने किया था? बाबर ने। कब? पानीपत के प्रथम युद्ध में। ठीक है, उसके बाद करीब 48 साल की उम्र में जो है बाबर की मृत्यु हो गई थी। आप देखना है ये आगरा में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? आगरा। आगरा जो है मुग़ल साम्राज्य के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जगह रही है, जो इससे मुग़ल साम्राज्य से जुड़ा हुआ है। आप आगे भी देखेंगे तो आपको पता चलेगा। तो बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? आगरा में, और इनके शव को आराम बाग में दफनाया गया था। बाबर ने अपनी आत्मकथा बाबरनामा की रचना भी स्वयं ही करी थी। ठीक है, बाबर की आत्मकथा थी बाबरनामा, उसकी रचना इन्होंने खुद की थी। अब आता है बाबर का उत्तराधिकारी। बाबर का के बाद जो इनका उत्तराधिकारी बना था वो था इनका बेटा हुमायूं। ठीक है, ये था बाबर का सिर्फ एक डिटेल। उसके बाद आता है बाबर के द्वारा लड़े गए युद्ध। कौन कौन से युद्ध थे जो बाबर ने लड़े थे? तो बाबर ने जो है सीरियल वाइज 1526, 1527, 1528 और 1529 चार साल लगातार युद्ध लड़े थे और चारों में ही बाबर ने विजय प्राप्त की थी। तो इसके लिए मैंने ट्रिक बनाई है। सबसे पहले आता है पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 ईस्वी में हुआ था इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच। तो इसको याद करने के लिए हम एक जो है एक दिनचर्या अपनी बनाने वाले हैं, ऐसे ही सोचने वाले हैं, इमेजिन करना आपने कि 26 को हमने पानी पिया है, 27 को खाना खाया, 28 को किसी ने चंद मिनट में राय दी कि घर जाके गाना सुनो। ये आपने याद करना है सिर्फ। तो कैसे 26 को पानी पिया, इब, इब या अब, तो हमने अब को इब लिख दिया है। तो 26 को क्या, 26 से होएगा 1526, पानी से पानीपत की प्रथम युद्ध, और इब से इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच ये युद्ध हुआ था। चारों में बाबर विजयी हुआ था। नेक्स्ट आता है 27 को क्या किया, खाना खाया और रब को याद किया। खाना से बनेगा खानवा का युद्ध, और रब को याद किया, र से बनेगा राणा सांगा और ब से बाबर। यानी कि 27 को जो 1527 में युद्ध हुआ, खानवा का युद्ध हुआ है, और किसके बीच में हुआ है, राणा सांगा और बाबर के बीच में। उसके बाद आता है 28 को चंद मिनट में किसी ने राय ली, राय हमें किसी से हमने राय ली है कि घर जाओ और गाना सुनो, उसने हमें ये राय दी है। तो 28 से 1528 को चंद से बनेगा चंदेरी का युद्ध, और किसके बीच में हुआ था, मैदनी राय, राय से बनेगा मैदनी राय और बाबर के बीच। उसके बाद आता है घाघरा का युद्ध जो पंद्रह सौ उनतीस में हुआ था। तो इसके लिए क्या है, उनतीस को घर जाकर गाना सुना। ठीक है, उनतीस को हमने घर जाकर गाना सुना, घर से बनेगा घाघरा का युद्ध, और गाना से अफगानों के बीच में हुआ था, अफगानों और बाबर के बीच में, और उसमें भी जो है बाबर विजयी रहा था। तो ये हुए जो है चार युद्ध बाबर के द्वारा लड़े गए हैं और चारों में ही बाबर जो है विजयी रहा है। बहुत सिंपल सी ट्रिक है जो आपको आपने याद रखनी है, एक दिनचर्या बनानी है और उससे आपको आसानी से याद हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास आता है हुमायूं। बाबर का जो उत्तराधिकारी था वो था हुमायूं। हुमायूं का जो समय रहा है वो 1530 से 1556, बहुत ज़्यादा समय के लिए इन्होंने शासन नहीं किया है। तो 1530 से 1556 ईस्वी तक इनका समय रहा है। उसके बाद आता है नस, इनका जो पूरा नाम था हुमायूं का वो था, क्या नाम था इनका पूरा? नसरुद्दीन शाह हुमायूं। ठीक है, ये पूछा जा सकता है आपसे क्वेश्चन कि हुमायूं का पूरा नाम क्या था? नसरुद्दीन शाह हुमायूं। तेईस वर्ष की आयु में उनतीस दिसंबर 1530 ईस्वी को आगरा में सिंहासन पर बिठाया गया। देखिए, जो बाबर की मृत्यु हुई थी वो आगरा में हुई थी और आगरा में ही हुमायूं को सिंहासन पर बिठाया गया था। याद रखना आपने ये। 1523 ईस्वी में हुमायूं ने दीनपनाह नामक नगर की स्थापना की थी। ठीक है, हुमायूं ने कौन से नगर की स्थापना की थी? दीनपनाह नामक नगर की स्थापना की थी। उसके बाद हुआ था चौसा का युद्ध। जो चौसा का युद्ध पंद्रह सौ पंद्रह सौ थर्टी नाइन में हुआ था और हुमायूं और शेर खां के बीच में हुआ था ये युद्ध, जिसमें जो है शेर खां विजयी हुआ था। इस शेर खां विजयी हुआ था और शेर खां ने ये मुगल साम्राज्य को अपने अंडर ले लिया था और शेरशाह सूरी यानी कि सूरी वंश की स्थापना की थी। ठीक है तो कुछ समय के लिए जो मुगल साम्राज्य है वो खत्म हो गया था और शेरशाह सूरी वंश वहां पे आ गया था। लेकिन उसके बाद फिर से एक युद्ध हुआ और हुमायूं ने फिर से जो है अपने जो शेरशाह सूरी को हराया था और जो है मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। तो उसके बाद क्या हुआ, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में दीनपनाह भवन की सीढ़ियों से गिरकर हुमायूं की मौत हो गई थी। ठीक है, देखिए दीनपनाह नगर की स्थापना इन्होंने हुमायूं ने की थी और उसी दीनपनाह भवन की सीढ़ियों से गिरकर हुमायूं की मौत हो गई थी। और हुमायूं की एक बेटी थी बहुत ही सुंदर, जिसका नाम था गुलबदन बेगम। देखिए हुमायूं की बेटी गुलबदन बेगम, बहुत इजी और सिंपल और अच्छा नाम है इनका, गुलबदन बेगम, जिन्होंने हुमायूं नामा की रचना की थी। ठीक है, अब ये क्वेश्चन आता है हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? हुमायूं की बेटी गुलबदन बेगम ने। ठीक है, उसके बाद आता है हुमायूं द्वारा लड़े गए युद्ध। कौन कौन से युद्ध थे जो हुमायूं ने लड़े हैं? उसमें हमारे पास चार युद्ध हैं, देवरा का चौसा, बिलग्राम और सरहिंद का युद्ध। ठीक है, तो ये समय तो इस, इनका बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन युद्ध कौन से हैं वो हुमायूं ने कौन से लड़े वो है। इसके लिए जो ट्रिक है वो है दे चार गांव सरहद पर। इनको गांव को हम ग्राम लिखेंगे, दे चार ग्राम सरहद पर। दे से बनेगा देवरा का युद्ध जो पंद्रह सौ इक्यावन में हुआ था, और चार से बनेगा चौसा का युद्ध, ग्राम से बनेगा बिलग्राम का युद्ध जो 1540 में हुआ था, और सरहद से बनेगा सरहिंद का युद्ध जो 1555 ईस्वी में हुआ था। पंद्रह सौ इक्यावन, उनतालीस, चालीस और पचपन ईस्वी में जो है ये युद्ध हुमायूं ने लड़े थे। और उसके लिए ये ट्रिक मैंने आपको बता दिया, दे चार गांव सरहद पर। ये इजीली, बहुत इजी है, जिससे आप इसको याद रख सकेंगे आराम से। ठीक है, उसके बाद आता है अकबर। अकबर देखिए मुगल साम्राज्य का बहुत इंपॉर्टेंट शासक है अकबर, महान सम्राट के नाम से जाने जाते हैं। अकबर जो थे सबसे लंबे समय तक इन्होंने शासन किया था मुगल साम्राज्य के। जो अब ये क्वेश्चन आता है मुगल साम्राज्य के जो कौन सा शासक है जिन्होंने सबसे ज्यादा लंबे समय तक शासन किया है, तो वो थे अकबर। ठीक है, तो सम्राट अकबर का जन्म पंद्रह अक्टूबर पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी को हमीदा बानू के गर्भ से हुए। देखिए हमीदा बानू इनकी मम्मी का नाम है, पापा का, इनके पिताजी का नाम था हुमायूं। तो हमीदा और हुमायूं दोनों सेम सेम से नाम है जो आप याद रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अकबर का राज्याभिषेक चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को पंजाब के कलानौर नामक स्थान पर हुआ था। और बैरम खां अकबर का संग, देखिए बैरम खां का नाम जो है वो अकबर से बहुत जुड़ा हुआ है, क्योंकि अकबर को बहुत चौदह पंद्रह सोलह पंद्रह साल की उम्र में शासन पर बिठा दिया गया था। बहुत छोटा था, लेकिन उसके बाद भी इन्होंने जो है वो पानीपत का जो दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच में हुआ था, वो जो है अकबर ने विजय प्राप्त की थी, क्योंकि असल में तो ये जो युद्ध था वो बैरम खान ने ही लड़ा था, तो इसलिए बैरम खां अकबर का संरक्षण था, संरक्षक था। तो ये इम्पोर्टेंट बहुत है कि अकबर का संरक्षक कौन था, बैरम खान, जिसके साथ मिलकर इन्होंने पानीपत की जो दूसरी लड़ाई थी जो अकबर और हेमू के बीच में हुई थी वो इन्होंने जीती थी। उसके बाद आता है अकबर ने दीन इलाही धर्म की स्थापना की थी। दीन, देखिए दीन पनाह नगर की स्थापना किसने की थी, हुमायूं ने। और उसके बाद जो शासक आया अकबर, उन्होंने क्या किया, दीन इलाही धर्म की स्थापना की थी, ठीक है। तो अकबर के दरबार का प्रसिद्ध संगीतकार कौन था, ये भी क्वेश्चन आता है, तानसेन। इसके बारे में सबको पता है, तानसेन जो था प्रसिद्ध संगीतकार था। उसके बाद इसके दो चित्रकार थे अकबर के, वो कौन थे, दशवंत और बसावन। ये भी इंपॉर्टेंट नाम है, ये आपने याद करने पड़ेंगे, दशवंत और बसावन अकबर के दरबार के चित्रकार थे। उसके बाद अकबर ने बहुत सारे काम अच्छे किए हैं, दास प्रथा का अंत किया, जजिया कर समाप्त किया है और फतेहपुर सीकरी का निर्माण किया है। मैंने आपको पिछली वीडियो में भी आपको बताया है कि फतेहपुर सीकरी जो है वो अकबर ने बनवाई थी और वहाँ पे इन्होंने अपनी राजधानी स्थानांतरित की थी, ठीक है, आगरा से। आगरा से, आगरा में जो ये है ये सिंहासन पर बैठे थे और आगरा से इन्होंने फतेहपुर सीकरी में अपनी जो है वो राजधानी जो है वो स्थानांतरित की थी। उसके बाद अकबरनामा की जो ग्रंथ की रचना थी वो किसने की थी, अबुल फजल ने। याद रखना आपने, अकबरनामा की जो ग्रंथ की रचना की थी वो अबुल फजल ने की थी। उसके बाद बीरबल जो है अकबर के ना दरबार में एक वजीर रहे हैं जिनका बचपन का नाम महेश दास था। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बीरबल जो अकबर के दरबार का वजीर था उसकी, उनका बचपन का नाम क्या था, महेश दास, ठीक है। उसके बाद महेश जो है, उसके बाद आता है अकबर के दरबार का जो संगीतकार था उसको कौन सी, तो कौन था वो, तानसेन। तानसेन को कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि अकबर ने ही दी थी, ठीक है। कंठाभरण वाणी विलास, क्योंकि ये वाणी से संबंधित था। तानसेन जो था बहुत अच्छा संगीतकार था, बहुत अच्छा संगीत गाता था, इसलिए कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि अकबर ने तानसेन को दी थी। उसके बाद 16 अक्टूबर 1605 ईस्वी को अकबर आ, को आगरा के निकट सिकंदर में दफनाया गया था। इनकी मृत्यु हो गई थी 1605 ईस्वी में, ठीक है। इनको भी आगरा के निकट ही सिकंदर में दफनाया गया था। उसके बाद आता है अकबर द्वारा बनाई गई इमारतें।
कौन कौन सी इमारतें हैं जो अकबर ने बनवाई हैं? तो इसके लिए हमारे पास जो ट्रिक है वो है पाँच दीवानी फतेहपुराई इबादत के लिए लाहौर के मकबरे में। पाँच से बनेगा पाँच महल, दीवानी से दीवाने खास, फतेहपुर फतेहपुर सीकरी, आ से बनेगा आगरा का किला, ई से इलाहाबाद का किला, इबादत इबादत खान लाहौर, लाहौर का मकबरा, और मकबरे के लिए यूज करेंगे हम हुमायूं का मकबरा। तो सिर्फ एक ये लाइन से आप अकबर द्वारा बनाई गई जितनी भी इमारतें हैं, पाँच महल, दीवाने खास, फतेहपुर सीकरी, ये सब आपको याद हो जाएँगे, सिर्फ आपने ये लाइन याद करनी है। उसके बाद आता है अकबर द्वारा लड़े गए युद्ध। कौन कौन से युद्ध हैं जो अकबर ने लड़े हैं? तो सबसे पहले है पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी अकबर और हेमू के बीच, जिसमें अकबर विजयी रहा। ये प्रमुख युद्ध जो मैंने लिए हैं, तो पानीपत की लड़ाई सबसे इम्पोर्टेंट है, पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी अकबर और हेमू के बीच में, ठीक है, जिसमें अकबर ने विजय प्राप्त की थी। उसके बाद बीस साल बाद पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था महाराणा प्रताप और अकबर के बीच। देखिए महाराणा प्रताप एक जो है महान शासक हुए हैं और अकबर भी, इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ था, तो ये जीता था अकबर ने ही। कौन सा युद्ध हुआ था? हल्दी घाटी का युद्ध, ठीक है, पंद्रह सौ छिहत्तर में। तो पंद्रह सौ छप्पन और छिहत्तर, छः छः आपने याद रखना है, इन दो सालों में जो है मिलते जुलते हैं, पंद्रह सौ छप्पन और पंद्रह सौ छिहत्तर, बीस साल के अंतर में ये जो दो युद्ध अकबर ने लड़े थे। उसके बाद आता है जहांगीर। अकबर का जो उत्तराधिकारी हुआ वो है जहांगीर। जहांगीर का समय रहा सोलह सौ पाँच से सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी तक। तो वैसे तो अकबर क्वेश्चन आता है अकबर का जो उत्तराधिकारी था वो सलीम था, सलीम इनका नाम था, लेकिन जब इन्हों-, इनको गद्दी पर बिठाया गया था, जब इन्होंने गद्दी धारण की थी, तो इनका नाम जो है नारुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाही गाजी की उपाधि इनको मिली थी। देखो नसरुद्दीन मोहम्मद जो था वो हुमायूं का नाम था, बादशाह की उपाधि किसको मिली थी? बाबर को मिली थी, और गाजी की उपाधि भी बाबर को मिली थी। तो ये मैंने बताया था ना आपको। तो ये आपने याद रखना है कि न, इन जिनके जो पूर्वज थे उन सब का नाम इसमें जोड़ दिया है और बीच में जहांगीर है। तो नसरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बाद बादशाही गाजी की उपाधि धारण कर जहांगीर जो है वो गद्दी पर बैठे थे। जहांगीर को न्याय की जंजीर के लिए याद किया जाता है। देखिए जहांगीर और जंजीर मिलता जुलता है, तो न्याय की जंजीर इन्होंने लगवाई थी जो सोने की बनी हुई थी, जिसको हिलाकर जो लोग जो है वो न्याय प्राप्त कर सकते थे। तो इसलिए क्वेश्चन है कि न्याय की जंजीर के लिए कौन जाना जाता है? जहांगीर। उसके बाद जहांगीर द्वारा शुरू की गई आत्मकथा, जहांगीर की आत्मकथा क्या थी? तुजुके जहांगीर को मोती बिंद खान ने पूरा किया था। ये इंपॉर्टेंट है कि जहांगीर की आत्मकथा तुजुके जहांगीर किसने किया था? मोतबिंद खान ने इसको पूरा किया था। उसके बाद आता है खुसरो की सहायता देने के कारण सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को इन्होंने फांसी दिलवा दी गई थी। ठीक है, सिखों का पांचवें गुरु जो थे अर्जुन देव, इनको किसने दिलवाई थी फांसी?
जहांगीर ने। इन दोनों के बीच में युद्ध हुआ था, लेकिन जो है सिखों के पांचवें गुरु ने उनकी हेल्प की थी, इसलिए इनको मरवा दिया गया था, फांसी दे दी गई थी। उसके बाद जहांगीर ने नूर जहां से विवाह किया था, जिसका नाम मेहरुनिसा था। ठीक है, जहांगीर की पत्नी कौन थी? नूर जहां। नूर जहां इन्होंने एक शेर को मारा था, जिसके बाद जो है इन दोनों में प्रेम हुआ था और इनका विवाह हुआ था। तो वैसे नूर जहां का जो असली नाम था वो मेहरुनिसा था। जहांगीर के समय को चित्रकाल का स्वर्णकाल भी कहा जाता है, क्योंकि जहांगीर को जो है वो चित्रकला का बहुत शौक रहा है। तो चित्रकला का स्वर्ण युग किसको बोलते हैं? जहांगीर को। जहांगीर के मकबरे का निर्माण नूर जहां ने करवाया था और जहांगीर की मृत्यु फिर उसके बाद क्या हुआ, जहांगीर की सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में भीमराव नामक स्थान पर मृत्यु हो जाती है। ठीक है, सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई थी और जहांगीर को रावी नदी के किनारे दफनाया गया। देखो अभी तक सबको आगरा के पास दफनाया गया, लेकिन जहांगीर को, जहांगीर थोड़े अलग है, उनको कहाँ रावी नदी के किनारे दफनाया गया है। ठीक है, ये आपने याद रखना है। तो जहांगीर में क्या इंपॉर्टेंट है, चित्रकला का स्वर्ण काल बोलते हैं इनको, का जो इनके काल को बोलते हैं, और इम्पोर्टेंट जो है सिखों के पांचवें गुरु को इन्होंने फांसी दिलवा दी थी। उसके बाद आता है शाहजहां। शाहजहां को समय रहा है, जहांगीर के बाद जो गद्दी पर बैठे थे वो थे शाहजहां, सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ सत्तावन ईस्वी तक रहा है। ठीक है, शाहजहां ने अपनी बेगम, देखो ये सबको पता है, शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया था अपनी बेगम मुमताज महल के लिए। जब मुमताज महल की मृत्यु हो गई थी तो उसके बाद से ही जो है उनकी याद में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण करवाया था। शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य काल का स्वर्ण युग कहा जाता है, क्योंकि शाहजहां ने बहुत सारी इमारतें जो थी, जो फेमस हैं, मैं बताऊंगी आपको आगे, उनकी स्थापना की थी। ठीक है, इसलिए स्थापत्य काल का युग किसको बोलते हैं, शाहजहां के काल को। और जहांगीर के काल को क्या बोलते हैं, जो भी मैंने आपको बताया है, जो चित्रकला का स्वर्ण युग। उसके बाद जो है आठ जून सोलह सौ अट्ठावन को औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बना लिया था। औरंगजेब जो था वो मुगल साम्राज्य का सबसे क्रूर शासक हुआ है और शाहजहां का वो बेटा था। तो क्या है, एक अफवाह फैली थी कि शाहजहां जो है उनकी मृत्यु होने वाली है बीमारी की वजह से। तो जो इनके पुत्र थे उनमें उत्तराधिकारी को लेकर युद्ध छिड़ जाते हैं और सब एक दूसरे के साथ लड़ने लग जाते हैं। तो औरंगजेब जो था वो सबसे क्रूर शासक था। उसने क्या किया, अपने पिताजी को ही बंदी बना लिया था। और बंदी बनाने के बाद जो कहाँ पे बंदी बनाया था, देखो फिर से आगरा का नाम आता है, आगरे के किले में ही अपने उन्होंने उनको बंदी बनाया गया था। और अपनी कैदी जीवन के आठवें वर्ष में सोलह सौ छियासठ ईस्वी को उनकी मृत्यु हो जाती है शाहजहां की। ठीक है, तो ये था शाहजहां के बारे में। उसके बाद जो शाहजहां के द्वारा बनाई गई इमारतें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसके लिए जो ट्रिक मैंने बनाई है वो बहुत ईजी है, देखिए आपको बिल्कुल याद होने वाली है यहीं पे ही। मोती आ ताजा ला लाल आम खाजा। ठीक है, मोती आ ताजा लाल आम खाजा, बहुत ईजी है, बिल्कुल सिंपल है। तो मोती आ, मोती आ से बनेगा आगरा का आगरा की मोती मस्जिद, ताज से ताजमहल सबको पता है, लाल से दिल्ली का लाल किला, आम से दीवाने आम, खास से दीवाने खास और जा से जामा मस्जिद। ठीक है तो बहुत इजी जो ये ट्रिक है आपको याद रखनी है, इससे आप शाहजहाँ द्वारा बनाई गई इमारत याद रख सकते हैं। उसके बाद आता है औरंगज़ेब। औरंगज़ेब जो था मुगल साम्राज्य का जो सबसे क्रूर शासक था, बहुत सारे इन्होंने गलत काम जो है वो करवाए थे। इनका अपने पूर्वजों ने जो जितने भी अच्छे काम किए थे उसने इन सबको कुछ तो इसने जो है वो बंद ही कर दिए थे। जैसे जजिया कर था जो है आ, क्या बोलते अकबर ने बंद करवा दिया था, लेकिन औरंगज़ेब ने फिर से शुरू करवा दिया। तो और अपने अपने ही पिता को इन्होंने बंदी बना लिया था। मैंने पिछले बताया शाहजहाँ को इन्होंने कैद कर लिया था, अपने भाइयों के साथ युद्ध किया था। तो बहुत क्रूर शासक जो है औरंगज़ेब हुआ है। इनका जो समय है वो सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक रहा है। औरंगज़ेब का जो जन्म था वो दोहाद नामक स्थान पर सोलह सौ अठारह ईस्वी में हुआ था और मुगल वंश का सबसे क्रूर शासक मैंने आपको बताया। फारस की घराने की दिलशाद दिलरास बानो बेगम के साथ इनका निकाह हुआ था। ठीक है, और औरंगज़ेब के जो गुरु थे वो मीर मोहम्मद हकीम थे। ये आपने याद रखना है, मीर मोहम्मद हकीम इनके औरंगज़ेब के गुरु रहे हैं। और औरंगज़ेब सुन्नी धर्म को मानता था। देखिए जो मुगल शासक है वो सब सुन्नी धर्म को मानने वाले सुन्नी मुसलमान हुए हैं। ठीक है, तो औरंगज़ेब सुन्नी धर्म का धर्म को मानता था। औरंगज़ेब ने हिंदू मंदिरों को तुड़वा दिया था। जो है वैसे तो देखो बहुत सारे मतलब कि औरंगज़ेब ने हिंदू मंदिरों को तुड़वाया था, ये मुस्लिम शासक था, इसके द्वारा जो तुड़वाए गए जैसे सोमनाथ का मंदिर है, विश्वनाथ का मंदिर है, केश केशव राय मंदिर है, ठीक है, ये मंदिर इन्होंने जो तुड़वाए थे। लेकिन सबसे ज़्यादा जो है हिंदू सेनापति इसी औरंगज़ेब की ही सेना में रहे हैं। ठीक है, उसके बाद औरंगज़ेब ने इस्लाम नहीं स्वीकार करने के कारण सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या करवा दी गई थी। इन्होंने किसकी हत्या करवाई थी? तेग बहादुर, सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की औरंगज़ेब ने हत्या करवा दी गई थी। औरंगज़ेब सुन्नी धर्म को मानता था। औरंगज़ेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण, इनके द्वारा जो बनाई गई इमारत थी वो थी बीबी का मकबरा, औरंगज़ेब ने ही बनवाया था। औरंगज़ेब मुगल सेनापति में सब, ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद औरंगज़ेब की मृत्यु बीस फरवरी सत्रह सात ईस्वी को हुई है और इसे खुलदाबाद जो अब राजा कहलाता है में दफनाया गया था। ठीक है, तो औरंगज़ेब को कहाँ दफनाया गया? खुलदाबाद। तो औरंगज़ेब द्वारा लड़े गए युद्ध कौन कौन से हैं? औरंगज़ेब द्वारा लड़े गए युद्ध, औरंगज़ेब ने दो युद्ध लड़े हैं जो इंपॉर्टेंट है, वो धर्मट का युद्ध और सामूगढ़ का युद्ध। पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी को उन्होंने धर्मट का युद्ध हुआ था, जो दारा और औरंगज़ेब के बीच में हुआ था और औरंगज़ेब ही इसमें विजयी हुआ था। देखो, दोनों युद्ध दारा और औरंगज़ेब के बीच हुए हैं और दोनों में ही औरंगज़ेब विजयी हुए हैं। एक था धर्मट का और दूसरा सामूगढ़ का, जो पंद्रह सौ अट्ठावन में, दोनों ही सॉरी दोनों ही सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में हुए हैं, दोनों ही दारा और औरंगज़ेब के बीच में हुए हैं और दोनों में ही औरंगज़ेब विजयी रहा है। एक धर्मट का है, एक सामूगढ़ का युद्ध है। ठीक है तो ये थे औरंगज़ेब द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध। तो ये हुआ मुग़ल साम्राज्य जो बहुत इंपॉर्टेंट था, जिसके बारे में मैंने आपको बताया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आपको मुग़ल साम्राज्य के याद हो गए हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो के नीचे ऐसा रेड कलर का आइकन आपको दिखेगा, जिस पर जाके सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.